तो जो दिक्कत है वो यह है कि हम state similarum के बारे में एनिमनसर लिखते हैं कि अगर organ में पढ़ोगे तो एक word search करोगे तो state और state of health, state of disease, morbid state इस तरीके से words एनिमनसर यूज़ करते हैं तो healthy state और disease state ये दो states के बारे में एनिमनसर लिखते हैं और वो एक सो साथ जगा पे हैं एनिमनसर कहीं नहीं लिखते हैं कि constitution होना चाहिए physical makeup होना चाहिए या mind picture होना चाहिए ठीक है तो ये हनिमनियन literature में नहीं है बट हम लोग आज भी easy चक्कर में बहुत बार उलज जाते हैं अपने अपनी जो भी कुछ systems develop हुई है उसकी कुछ scope हो सकते है limitations भी हो सकते है बट वो complete नहीं है हनिमनियन point of view ये आप तो आपको understand होना चाहिए मुझे लगता है क्योंकि हनिमन सर अगर आप state word डालोगे और उतना paragraph पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा कि हनिमन सर क्या border actually क्या treat कर रहा है और क्या consider कर रहा है हमें